Yeah, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie Escape Room 2, The Tournament of Champions. इसका first part already Bollywood silver screen यानी कि रोनित जी ने अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वेल, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें जो मैं आज आप सभी के साथ करना चाहता हूँ। पहली तो यह है कि आज मैं उनके साथ कोलैब कर रहा हूँ जो खुद मेरी इंस्पिरेशन है, और दूसरी और सबसे बड़ी बात, मेरे इस यूट्यूब करियर को करीब दो साल हो चुके हैं और लास्ट ईयर मैंने अपने ही बर्थडे पर वर्ल्ड की लार्जेस्ट सीरीज यानी कि एमसीयू को कंप्लीट करते वक्त एवेंजर्स एंड गेम को एक्सप्लेन किया था, जो कि मेरे लिए काफी बड़ी बात थी। और आज ट्वेंटी फोर्थ नवंबर अगेन मेरा बर्थडे, और अपनी इस जर्नी के दूसरे साल में मैं इंडिया के biggest movie explainer Bollywood silver screen के साथ काम करने की अपॉर्चुनिटी को पा पाया हूँ। वेल, ऐसी कई और भी बातें हैं जो कि मैं आप सभी के साथ करना चाहता हूँ, तो उनके लिए मैंने इस वीडियो के एंड सेक्शन के अंदर एक फेस कैम वीडियो रखा हुआ है, तो एक बार उसे जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। कहानी की शुरुआत इसके फर्स्ट पार्ट के फ्लैशबैक सीन्स को दिखाते हुए होती है, जहां पर हम पिछली मूवी के छह कंटेस्टेंट्स को मिनोज एस्केप रूम्स के पजल को सॉल्व करते हुए देखते हैं। और बड़ी मुश्किल से छह राउंड्स पार कर लेने के बाद में गेम में सिर्फ दो ही जने बचे थे, जिनका नाम था जोई और बैन। इस खेल में जोई ने अपने कई सारे दोस्तों को खोया था, इसलिए वो नहीं चाहती थी कि मिनोज और भी एस्केप रूम्स बनाए और लोगों की जान के साथ खिलवाड़ करे। इसलिए जोई बैन के पास आती है और बताती है कि हमारे पास में मिनोज ने जो छोटे छोटे बॉक्सेस भेजे थे उन्हीं को डिकोड करके मैंने इनकी एक्चुअल लोकेशन का पता लगा लिया है, क्यों ना हम वहां पर जाकर इनका पर्दाफाश कर दें और सारी सच्चाई आम लोगों तक लेकर आए, क्योंकि अगर जब तक ये गेम चलता रहेगा लोगों की जान यूं ही जाती रहेगी। यहाँ से कहानी एक फ्लैशबैक में जाती है, जहां पर हमें ईयर दिखाया जाता है 2003, जहां हम दो कैरेक्टर्स को देख पाते हैं, सोनिया और उसकी बेटी क्लेयर। सोनिया अपनी बेटी को लेकर काफी ज्यादा पॉजेसिव थी और वो अपने पति हेनरी के साथ नहीं रहना चाहती थी, क्योंकि बहुत टाइम बीत चुका था और दोनों के ही बीच में हर वक्त अनबन रहती थी। इस सीन में हम ये भी देख पाते हैं कि हेनरी ही मिनोस के लिए एस्केप रूम्स को डिजाइन करता है, और अब जैसा कि ये पजल्स काफी ज्यादा मुश्किल और टाइम टेकन होते हैं, तो इन्हीं वजह से वो अपने परिवार को वक्त नहीं दे पा रहा होता है। यहाँ क्लेयर आकर सीधा हेनरी से कह देती है कि अब वो और उसके साथ नहीं रहना चाहती, वो तलाक चाहती है। रिप्लाई में हेनरी कहता है कि क्यों ना हम इसके बारे में बैठकर बात करें, मुझे सिर्फ एक घंटा चाहिए, चाहो तो तुम इस वक्त बात ले सकती हो और फिर हम इस मुद्दे पर बात करेंगे। मीनवाइल हम क्लेयर को देख पाते हैं जो कि अपने एक छोटे से बॉक्स में अपनी पसंदीदा चीजों को रख रही होती है। फिर हम सोनिया को देख पाते हैं जो कि स्टीम रूम के अंदर स्टीम ले रही होती है, लेकिन देखते ही देखते उसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ने लगता है। सोनिया वहां से बाहर निकलने की कोशिश करती है, उस डोर को भी ओपन करती है, मगर वो डोर लॉक हो चुका होता है। अब सोनिया को ये समझ में आ गया था कि हेनरी ने उसके साथ धोखा किया और अब उसे भी एक एस्केप रूम में फंसा दिया है। तभी वो वहां पर कुछ क्लूज ढूंढने की कोशिश करती है, क्योंकि क्लूज की मदद से ही उन एस्केप रूम से बाहर निकला जा सकता था। तभी उसे कुछ काले पत्थरों में एक सफेद पत्थर दिखता है और वो समझ जाती है कि इसी में कोई क्लू होगा। उस मैग्नेट की मदद से सोनिया स्टीम रूम की लोहे की छड़ियों को खोलने की कोशिश करती है, मगर धीरे धीरे स्टीम रूम का टेम्परेचर इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि उसके हाथ पैर पर फफूले उगना चालू हो जाते हैं, पूरी बॉडी लाल हो जाती है। इतनी तेज गर्मी हो जाने की वजह से सोनिया उस डोर को नहीं खोल पाती और जब दो डिग्री उस स्टीम रूम का टेम्परेचर हो जाता है तो सोनिया की वहीं पर डेथ हो जाती है। जिसके बाद में कहानी आती है प्रेजेंट टाइम में। यहाँ पर हम हेनरी को देख पाते हैं और इस वक्त ये अपने नेक्स्ट एस्केप रूम के ऊपर काम कर रहा होता है और ये बेसिकली एक प्लेन सिमुलेशन होता है, जिसकी टेस्टिंग पर वहां के लोग हेनरी को बताते हैं कि इस एस्केप रूम से बचने की सिर्फ चार प्रतिशत की संभावना है, जिसे सुनकर हेनरी कहता है कि ये तो काबिल तारीफ है, खेल में मजा आने वाला है। तभी हम एक शख्स को देख पाते हैं जो कि उसके ऑफिस से एक यूएसबी को लेकर चला जाता है और वहीं हम हेनरी की बेटी क्लेयर को भी देख पाते हैं, जहां पर सभी व्यूअर्स को ये पता चलता है कि हेनरी के लिए आजकल सारे एस्केप रूम के डिजाइन क्लेयर ही बना रही है और फर्स्ट पार्ट में भी जितने भी डिजाइन दिखाए गए थे उन्हें भी क्लेयर ने ही डिजाइन किया था। मगर वो एक छोटे से कमरे में कैद होती है जिसके बाहर एक कांच का दरवाजा लगा होता है। हेनरी उसे कभी भी बाहर जाने नहीं देता था, क्योंकि अगर क्लेयर ने बाहर जाकर पुलिस या गवर्नमेंट को मिनोज एस्केप रूम्स के बारे में बता दिया तो इनका पूरा प्लान चौपट हो जाता। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है कहानी के लीड कैरेक्टर्स यानी कि जोई और बैन पर। ये दोनों ही मैनहट्टन की फ्लाइट को पकड़ने के लिए निकले थे, क्योंकि उन बॉक्सेस में से जो डिकोड करके लोकेशन इन्हें मिली थी वो मैनहट्टन की ही थी। मगर तभी जोई को अपने मॉम के पुराने विजन्स आने लगते हैं, जहां पर वो एक प्लेन क्रैश में मारी गई थी और यही रीजन था कि इस वक्त जोई अपने आप को प्रिपेयर नहीं कर पाती उस फ्लाइट के लिए और वो बैन को वहां से जाने के लिए कहती है। जिसके बाद में ये दोनों ही रात को रुकने के लिए एक होटल का रूम बुक करते हैं। मगर रात को सोते वक्त बैन को ऐसा लगता है कि वो इस वक्त भी एक एस्केप रूम में ही है और धीरे धीरे उस रूम की छत कोलैप्स हो रही है। वो जोर से चिल्लाने लगता है और तभी वहां पर जोई आ जाती है और उसे नींद से जगाती है और कहती है कि ये सिर्फ तुम्हारा एक बुरा सपना था। जिसके बाद में वो मिनोज की मेन लोकेशन पर जाने के लिए अगले दिन एक कार को बुक करते हैं, लेकिन यहाँ पहुंचने पर दोनों को ही कुछ नहीं मिलता। तो जोई बताती है कि जब दो दिन पहले मैंने यहाँ की लोकेशन को थ्री मैप के थ्रू देखा था तो मुझे पता चला था कि यहाँ पर कई सारे लोग काम कर रहे हैं, मगर आज तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो बैन कहता है कि हो सकता है कि शायद ये कोऑर्डिनेट्स गलत हो, मगर जोई कहती है कि वो लोग नंबर्स में कभी गलती नहीं करते, हमें यहाँ की और जांच पड़ताल करनी चाहिए। तभी जोई वहां का लॉक तोड़कर अंदर जाती है और एक शख्स वहां पर मिलता है जो कि कहता है कि मैंने काफी दिनों से खाना नहीं खाया है, क्या आपके पास कुछ पैसे हैं? ये दोनों ही उसे कुछ पैसे देने वाले होते हैं, मगर तभी वो शख्स जोई के गले से उसकी चेन लेकर भाग जाता है। उसको पकड़ने के लिए ये दोनों ही उसके पीछे पीछे भागते हैं। वो शख्स भागता हुआ रेलवे स्टेशन पहुंच जाता है, जहां पर अब जोई अपनी मॉम की आखिरी निशानी उसकी चेन लेने के लिए भी पहुंच जाती है। मगर तब हमें पता चलता है कि वो शख्स उन्हें चकमा देकर एक ट्रेन में बैठाकर यूं ही चला गया। उस ट्रेन में चार लोग और होते हैं। जोई बैन को कहती है कि अगले स्टेशन पर उतरकर हम पुलिस को उस चोर के बारे में कंप्लेंट करेंगे। धीरे धीरे ट्रेन स्पीड पकड़ने लगती है और तभी इन्हें एहसास होता है कि ट्रेन का आगे का हिस्सा इस डब्बे को छोड़कर अलग चला गया है और ये डब्बा खुद ब खुद चल रहा है। इसे देखकर जोई समझ जाती है कि ये एक एस्केप रूम है और हम फिर से उसी गेम में फंस चुके हैं। और इसी के साथ मिनोस का एस्केप रूम का पहला गेम स्टार्ट हो जाता है, जहां पर आपसी बातचीत से उन्हें पता चलता है कि वो लोग भी किसी वक्त इसी गेम के विनर्स रह चुके हैं। ये मूवी काफी हद तक Korean web series Squid Game से मिलती जुलती है, क्योंकि उसमें भी अल्ट्रा रिच लोग अपने एंटरटेनमेंट के लिए गरीब लोगों को एक गेम में लाते थे, जिसमें हार जाने वाले की जान चली जाती थी और जीतने वाले को एक भारी रकम मिलती थी। और सेम ही कुछ ऐसा यहाँ पर भी दिखाया गया है। वेल, अगर आपने वो सीरीज नहीं देखी है तो मेरे Web Series Explainers पर ऑलरेडी इसके नाइन एपिसोड्स को मैंने काफी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके अपलोड कर रखा है, आप वहां पर जाकर उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। Coming back to the main story, यहाँ पर अब ये छह लोग उन क्लूज को ढूंढना स्टार्ट करते हैं जिससे कि ये लोग यहाँ से बाहर निकल सके। और तभी वहां पर एक अनाउंसमेंट होता है कि अनजान वस्तु से दूर रहें, जहां पर जोई समझ जाती है कि ये एक क्लू है और वो ट्रेन की सीट्स के नीचे कुछ सामानों को ढूंढना स्टार्ट करते हैं। तभी उन्हें एक बैग मिलता है जिसमें एक तौलिया और एक हैंडल था। ये सभी अपने दूसरे क्लूज को ढूंढ ही रहे थे और तभी उस ट्रेन के डब्बे में बिजली बढ़ती जाती है, हर लोहे की चीज में करंट आ जाता है। वहां पर थियो नाम का एक शख्स होता है जो कि कहता है कि हो सकता है कि हमें यहाँ पर जितनी भी एडवर्टाइजिंग दे रखी है उन सभी में कुछ लेटर्स गलत हैं। और जब सभी उन एडवर्टाइजमेंट को देखने लगते हैं तो उन्हें कुछ अल्फाबेट्स मिलते हैं। वहीं पर थियो को ड्राइवर केबिन में एक छोटा सा कॉइन बॉक्स दिखता है जिसमें उन्हें नाइन कॉइन्स को डालना था। ये देखकर जोई समझ जाती है कि यहाँ पर अल्फाबेटिकल सिर्फ और सिर्फ ट्रेन के हैंडल्स ही हैं, इसका मतलब ये है कि हमें इन्हें खींचना होगा। और जब ये सभी मिलकर ट्रेन के हैंडल्स को खींचने लगते हैं तो इन्हें अलग अलग अल्फाबेटिकल कॉइन्स मिलते हैं। एक एक करके सारे क्लूज को कंप्लीट करते हुए जब ये सभी लोग अपने कॉइन्स को हैंडल्स में से निकाल कर उस डिवाइस में डालते हैं तभी ट्रेन के एक नीचे का डोर ओपन हो जाता है, मगर इसी बीच तेज करंट के चलते थियो की डेथ हो जाती है, जिसके बाद में ये एक अलग ही रूम में पहुंचते हैं। सबसे पहले तो ये सभी लोग आपस में अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, जहां पर इनके नाम थे रेचल, ब्रियाना और नेथन। जिसके बाद में ये सभी लोग दूसरे एस्केप रूम में पहुंचते हैं जिसकी डिजाइन एक बैंक की तरह थी। सामने एक काफी बड़ी तिजोरी को देख पाते हैं जो कि यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता था। लेकिन यहाँ का पजल ये था कि अगर सामने वाली ब्लैक एंड व्हाइट टाइल्स के अंदर से अगर किसी गलत टाइल पर पैर पड़ा तो उनमें से लेजर निकलती थी। तभी नेथन की नजर वहां पर पड़े कैंडी बाउल पर जाती है जिसके अंदर कुछ चाबियां थी। उन चाबियों की मदद से ये सभी बैंक के लॉकर्स को खोलना चालू करते हैं। तभी इन्हें दो लॉकर्स मिलते हैं जिन पर सोनिया लिखा होता है। उनमें काफी सारे हीरे भरे थे और वो इतने ज्यादा रेजर शार्प थे कि छूने भर से ही हाथ में से खून निकल जाता है। वहीं पर कुछ व्हाइट नोटों की गड्डी भी पड़ी थी। ब्रियाना समझ जाती है कि ये किसी तिजोरी का कोड है जो कि इन व्हाइट गड्डियों पर खून के डालने से ही शो होगा। जब ये अपने ब्लड को उन व्हाइट गड्डियों पर डालते हैं तो एक नंबर उभर कर आता है जो कि सामने की तिजोरी का था। उस तिजोरी को खोलने पर इन्हें एक ट्रांसपेरेंट मैप मिलता है जो कि उन टाइल्स को लोकेट कर रहा था जिस पर पैर रखकर ये लोग आसानी से उस तिजोरी तक पहुंच सकते थे। यहाँ पर इनके पास में एक टाइम लिमिट थी दस मिनट की और ये सब करने में ऑलरेडी इनके पांच मिनट बीत चुके होते हैं। नेथन उन टाइल्स पर पैर रखकर आगे बढ़ ही रहा होता है, लेकिन तभी गलती से उसका पैर एक गलत टाइल पर पड़ जाता है और काफी सारी लेजर्स बाहर निकल जाती है, जिससे कि वो वहीं पर घायल हो जाता है। लेकिन टीम के बाकी मेंबर्स उसे अपने साथ लेकर दस मिनट की टाइम लिमिट खत्म होने से पहले उस तिजोरी तक पहुंच जाते हैं और उसका दरवाजा बंद कर देते हैं। और तभी हम देखते हैं कि दस मिनट खत्म हो जाने पर वहां की सारी लेजर्स एक्टिवेट हो जाती है और अगर कोई भी बीच में खड़ा होता तो बूम। यहाँ से अब ये लोग अपने तीसरे एस्केप रूम में पहुंचते हैं जो कि एक बीच जैसा लग रहा था। इस रूम की डिजाइनिंग भी फर्स्ट पार्ट के बर्फीले रूम की तरह ही थी, जहाँ पर सामने की तरफ एक बहुत बड़ी स्क्रीन थी। तभी यहाँ पर ब्रियाना को एक कैमरा मिलता है, जिससे फोटो खींचने पर एक छोटी सी तस्वीर बाहर आती है, जिस पर लिखा होता है drop your anchor at Hourglass Bay. अब इन्हें रेत में एक एंकर को ढूंढना था, लेकिन तभी हम देख पाते हैं कि कैमरा जो कि जमीन पर गिर पड़ा था उस रेत ने उसे निगल लिया था। यहाँ पर काफी जांच पड़ताल के बाद में इन्हें एक मेटल डिटेक्टर मिलता है, जिसकी मदद से ये रेत में धंसे उस एंकर को ढूंढ पाते हैं। वहीं पर जोई को दो स्टैचू भी दिखते हैं और साथ ही कुछ शेल्स जो कि वहीं पर पड़े थे। अब जब यहाँ बैन को वो एंकर मिल चुका था तो ये सभी उस एंकर की मदद से पास ही के रूम में जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस दलदली रेत ने रेचल को अपनी ओर खींच लिया था। नेथन उसे बचाने की काफी कोशिश करता है, मगर उसका दबाव इतना ज्यादा था कि रेचल नहीं बच पाती और वो रेत उसे अपने अंदर समा लेती है। नेथन नहीं चाहता था कि रेचल मारी जाए, इसलिए वो खुद उस रेत में कूदता है और फाइनली रेचल को ऊपर की सतह पर फेंक देता है, मगर खुद उस रेत में दबकर मारा जाता है। रूम में अंदर जाने पर इन्हें एक फ्रिज मिलता है और यही फ्रिज बाहर जाने का रास्ता था, लेकिन इस फ्रिज को चालू करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत थी और इलेक्ट्रिसिटी देने के लिए उन्हें एक केबल की जरूरत थी। वहां पर उन्हें केबल तो मिल जाती है, मगर उस केबल का कॉर्ड नहीं मिलता। उस कॉर्ड को ढूंढने के लिए जब जोई वहां से बाहर निकलती है तो उसे एक लाइट हाउस दिखता है। वो लाइट हाउस के ऊपर चढ़ जाती है और सामने टेलीस्कोप से देखने पर उसे एक क्लू मिलता है जिसमें लिखा था आई कैंट सी यू, मगर सी की स्पेलिंग एस डबल ई की जगह एस ई ए थी, यानी कि पानी से जुड़ा कोई क्लू। जब ये बात बैन को पता चलती है कि सी से रिलेटेड कोई क्लू है तो वो उन्हीं स्टैचूज के पास जाता है जहां पर उन स्टैचूज की आंखों पर शेल पड़े थे और जैसे ही बैन उस शेल को निकालता है तो उसे वो कॉर्ड मिल जाती है। बैन ये कॉर्ड ब्रियाना को दे देता है। अब यहाँ पर कहानी में एक छोटा सा कैच है जो कि मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। बेसिकली इसके फर्स्ट पार्ट में हमने जब टॉक्सिक गैस वाला एक एस्केप रूम देखा था तो गैस के नशीलेपन के खत्म हो जाने के बाद में वहां की टीम मुर्दा लोगों को लेने के लिए आई थी, यानी कि एस्केप रूम में एंट्रेंस का अलग डोर था और एस्केप का अलग डोर था और यहाँ पर वही एक डोर जोई को मिल चुका होता है, यानी कि नॉर्मल क्लूज को पार करके रेफ्रिजरेटर के थ्रू बाहर निकलना ये तो था फर्स्ट वे, और जहां से इनकी टीम अंदर एंट्रेंस लेती थी वो था इसका दूसरा एग्जिट। इसी बीच बैन भी ऊपर आने की काफी कोशिश करता है, मगर उस लाइट हाउस की सीढ़ियां अंदर जाने लगती है और यही रीजन होता है कि बैन वहां पर रेत में गिरकर मारा जाता है। यहाँ पर अब काफी सारी मुश्किलात का सामना करते हुए जोई और रेचल पहुंच जाते हैं बाहर। उन्हें लगता है कि हम लोग रियल वर्ल्ड में पहुंच चुके हैं और इस एस्केप रूम के गेम को हमने पार कर लिया है, मगर तभी ब्रियाना भागती हुई आती है और जिस रास्ते से अंदर आए थे उसे वापस खोलने के लिए कहती है, मगर वो रास्ता भी बंद हो चुका था, यानी कि ये कोई रियल वर्ल्ड नहीं था, ये भी उन्हीं मीनोस के एस्केप रूम्स में से ही एक था, जहां पर ब्रियाना बताती है कि यहाँ हर तीन मिनटों के अंतराल ऐसे ड्रेन होती है, हमें यहाँ पर भी क्लूज को ढूंढकर इस रूम को पार करना होगा। तभी जोई को वहां पर एक चाबी मिलती है और साथ ही एक छाता। इस चाबी की मदद से ये लोग एक ऐसा डोर ओपन करते हैं जिससे कि उसकी रूफ टॉप की छत थोड़ी सी खुल जाती है और एसिड इनके ऊपर गिरने से इन पर नहीं लगता।
वहीं पर इन्हें एक क्लू मिलता है जिसे सॉल्व करने पर ये लोग एक पीसीओ के सामने आते हैं और इन्हें पता चलता है कि एक कॉल आने वाला है जो कि इन्हें अटेंड करना है, मगर पीसीओ को खोले कैसे, वहां तो लॉक लगा है और उसकी चाबी इनके पास नहीं थी। तभी रेचल को वहां पर एक बॉटल मिलती है और ब्रियाना उससे कहती है कि हो सकता है कि हमें उस तेजाब को इस बोतल में इकट्ठा करके इस ताले को खोलना हो। और अब जैसे ही तीन मिनट की टाइमिंग खत्म होती है वहां पर रेन एसिड होना शुरू हो जाती है। यहाँ पर छाते की मदद से रेचल आगे जाती है और बोतल में उस एसिड को भर लेती है। इस एसिड की मदद से ये लोग उस ताले को खोल देते हैं और जब फोन आता है तो इन्हें पता नहीं चलता कि फोन में आखिर बोलेगा कौन और कब। तभी वहां पर जोई को एक और क्लू मिलता है जो कि सामने की दीवार पर था, रिंग रिंग रिंग, यानी कि तीन बार की रिंग होने पर ही इन्हें वो कॉल को पिक करना था। लेकिन जब तक दूसरा कॉल आता तब तक तीन मिनट की टाइमिंग खत्म हो चुकी थी और अगेन एसिड रेन स्टार्ट होने वाली थी। उसके ठीक दस सेकंड पहले कॉल आता है, जोई उस कॉल को पिक करती है और तभी सामने टैक्सी का दरवाजा खुल जाता है जहां पर जोई तो भागकर पहुंच जाती है लेकिन ब्रियाना और रेचल बाहर ही रुक जाती है। जोई उस टैक्सी का गेट खोलने की काफी कोशिश भी करती है मगर वो गेट लॉक हो चुका था। और अब देखते ही देखते टाइम लिमिट के खत्म हो जाने की वजह से एसिड रेन उनके ऊपर गिरने ही वाली थी और अब इन दोनों ने भी अपना अंतिम समय नजदीक आते देख लिया था। ये दोनों आपस में गले मिल जाती है और जोई को एक सैड गुड बाय करती है। तभी इन पर एसिड गिरता है और ये दोनों वहीं पर मारी जाती है। यहाँ टैक्सी की सीट खुल जाती है और अब जोई अपने नेक्स्ट रूम में पहुंच जाती है, लेकिन तभी यहाँ पर मीनोस की टीम ये देखती है कि जिस रूम को डिजाइन किया गया था उस रूम में जोई नहीं पहुंची, वो तो कहीं और ही पहुंच गई है। ये देख हेनरी काफी हैरान हो जाता है और जब वो अपनी टीम से बात करता है वो लोग बताते हैं कि सर ये जो यूएसबी आपने लाकर दी है उसमें तो इन रूम्स की लोकेशन को चेंज कर दिया गया है। जहां हेनरी समझ जाता है कि ये काम मेरे पुराने एम्प्लॉय का ही हो सकता है। अगर आपको याद होगा तो शुरुआत में हेनरी की टीम का एक मेंबर इसी यूएसबी को लेकर कहीं जा रहा था, तो उसी ने ही इन रूम्स की लोकेशन में गड़बड़ की थी। यहाँ सीन शिफ्ट होता है जोई पर जो कि आकर गिरती है सीधा क्लेयर के सामने और तब क्लेयर उसे बताती है कि मैंने ही उन रूम्स की लोकेशन को चेंज किया और तुम्हें यहाँ तक पहुंचाया। लेकिन जोई वहां पर देख पाती है कि वो क्लेयर ही थी जिसने अभी तक के सारे पजल्स बनाए, वो सारे मीनोस के एस्केप रूम्स को डिजाइन किया जहां पर आज तक काफी सारे लोगों की जाने गई। क्लेयर जोई को कहती है कि मैं यहाँ से बाहर निकलने के लिए तुम्हारी हेल्प चाहती हूँ। मैं जानती हूँ कि सिर्फ तुम ही वो शख्स हो जिसके पास में इन सारी गुत्थियों को सुलझाने लायक दिमाग है। मेरे पिता हेनरी, जिन्होंने मिनोस के लिए काफी वक्त से इन सभी रूम्स को बनाया और अमीरों के लिए इस खेल को शुरू किया, यहाँ तक कि उन्होंने तो मेरी मॉम को नहीं छोड़ा। मैं यहाँ पर काफी वक्त से कैद हूँ और मैं यहाँ से बाहर निकलना चाहती हूँ, मगर बाहर निकलने के लिए मुझे इस डोर के पजल को सॉल्व करना होगा। मेरे पास में सिर्फ तीन मौके थे और उनमें से दो मैं यूज कर चुकी थी और अब सिर्फ एक मौका है। अगर ये मौका भी हाथ से चला गया तो मैं इसी रूम में दबकर मर जाऊंगी। लास्ट टाइम इस पजल को खोलने के लिए जब मैं ट्राई कर रही थी तो मेरे पिता ने मुझे एक बात कही थी कि तुम अकेले इस पजल को सॉल्व नहीं कर सकती, यानी कि इसको सॉल्व करने के लिए दो लोग तो लगेंगे और यही रीजन है कि मैंने उन रूम्स की लोकेशन को चेंज किया और तुम्हें यहाँ तक बुलाया। जोई को उसकी बातों पर भरोसा नहीं होता और वो वहां से जाने लगती है, लेकिन तभी क्लेयर उसे बताती है कि अगर तुम मेरी यहाँ से निकलने में मदद करोगी तो मैं सारे राज पुलिस तक पहुंचा दूंगी और फिर ये मिनोस का एस्केप रूम वाला प्लान हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, फिर किसी भी मासूम की जान नहीं जाएगी। इसे सुनकर जोई उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। यहाँ पर जोई को एक टेढ़े एंगल से स्क्रीन पर कुछ अल्फाबेट दिखते हैं और ये वही अल्फाबेट होते हैं जिससे कि इस रूम की डोर को ओपन किया जा सकता था। और अब फाइनली जोई क्लेयर के इस डोर को ओपन कर देती है, लेकिन यहाँ पर क्लेयर के पिता हेनरी भी पहुंच जाते हैं। वो इनसे लड़ने ही लगते हैं, लेकिन तभी वो शख्स भी यहाँ पर पहुंच जाता है जिसने क्लेयर की मदद करी थी उस यूएसबी में एस्केप रूम्स के लोकेशन को चेंज करने में। यहाँ पर अब इन दोनों के ही बीच में फाइट होती है और वो शख्स हेनरी को गोली मार देता है। और अब क्लेयर भी मौका पाते ही अपने पिता को उसी रूम में कैद कर देती है जिसके अंदर वो कई सालों से कैद थी। फिर फटाफट से ये दोनों ही सर्वर रूम में पहुंचकर सारे सिस्टम को ओवरराइट कर देते हैं, जिससे कि बैन की जान बच जाती है। और अब बाहर निकलकर जोई सबसे पहले बैन के लिए मदद बुलाती है। यहाँ पर इस वक्त पुलिस भी पहुंच चुकी होती है और पुलिस के पास में मिनोस के खिलाफ अब काफी सारा सबूत था। वहीं पर हम क्लेयर को देख पाते हैं जो कि अपने पिता हेनरी के पास आई होती है और वो अपने पिता से बात करके उन्हें ये बताती है कि अब तक मैं सिर्फ आपके हाथों की कठपुतली थी, मगर अब मैं आजाद हो चुकी हूँ। बेसिकली यहाँ पर क्लेयर की बातों में एक छोटा सा कैच है जो कि मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। बचपन में जब क्लेयर अपनी मॉम के साथ बाहर जाती थी तो उसे चोरी करने की आदत थी। ये बात सोनिया को पता चल चुकी थी और इसीलिए वो अपनी बेटी को सुधारने के लिए उसके पिता हेनरी से दूर ले जाना चाहती थी और एक अच्छी परवरिश देना चाहती थी। लेकिन क्लेयर के मन में बचपन से ही एस्केप रूम्स की प्लानिंग का भूत सवार था और वो अपनी मॉम के साथ इन सभी कामों को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। यहाँ तक कि उसके बचपन की जो भी चुनिंदा चीजें थी, इन सारे एस्केप रूम्स के पजल भी उन्हीं पर बेस्ड थे। और अब जब क्लेयर अपनी कैद से आजाद हो चुकी थी तो उसके शैतानी माइंड से अब वो और भी कई ज्यादा खतरनाक पजल बना सकती थी। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार मूवी यहीं पर खत्म होती है। इस मूवी की ऐसी एंडिंग को देखकर हम व्यूअर्स को ये तो पता लग ही चुका है कि एस्केप रूम्स का थर्ड पार्ट जरूर आएगा। वेल, जाने से पहले मेरी लाइफ के कुछ इंपॉर्टेंट मोमेंट्स हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। मेरे हर क्यू एन ए, मेरे हर लाइव सेशन और साथ ही जिस भी कमेंट में मुझसे पूछा गया कि आपकी इंस्पिरेशन कौन है, तो मैंने हर वक्त उन्हें यही जवाब दिया, my inspiration is Bollywood silver screen.
पहला चैनल उनका नाम है मिस्टर रोनित का, जिनका नाम है बॉलीवुड सिल्वर स्क्रीन, और बहुत ही अच्छी उनकी आवाज़ है, बहुत ही अच्छा उनका चैनल है, काफ़ी अच्छे अच्छे रिव्यूज़ करते रहते हैं। उनकी आवाज़ का मैं काफ़ी बड़ा फ़ैन हूँ और जब से मैंने उनकी आवाज़ सुनी तो मेरे अंदर भी थोड़ा सा एक जाग गया कि यार let's try something new.
Varad Shinde ji ये पूछते हैं, हु इज योर मोटिवेशन? बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये।
<laughs> अच्छा चलो उनको छोड़ो।
कोई नहीं।
बॉलीवुड सिल्वर स्क्रीन जो हमारे रोनित जी हैं वो तो इंस्पिरेशन है, उनसे तो मैंने बहुत कुछ सीखा उनसे, मैंने वो काफ़ी इंस्पायरिंग है।
एडिक्टिव वीडियोस हैं उनकी, एडिक्टिव।
हाँ, मैं खुद उनकी आवाज़ का इतना बड़ा दीवाना हूँ, मैं उनकी वीडियोस देखता हूँ, मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। स्पेशली मुझे uh, जो भी उन्होंने पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन डाली है वो भी बहुत अच्छी डाली है, वो आप देखना एक बार।
मैंने आज तक जो भी सीखा है और जो भी पाया है उसका क्रेडिट मैं रोनित जी को ही देना चाहता हूँ। वेल, यह आज से करीब दो महीने पहले की बात है जब मैंने उन्हें एक मैसेज किया था। उस वक्त मेरी चैनल पर दो स्ट्राइक आ चुकी थी और मैंने रोनित जी से सिर्फ यही कहा था कि सर, इस चैनल को मैंने अपनी काफ़ी मेहनत लगाकर खड़ा किया है और बस यही दिल में एक सपना था कि एक बार आपके साथ कोलैब जरूर करूँ। आज मेरे चैनल पर दो स्ट्राइक हैं और अगर गलती से तीसरी आ गई तो न जाने सिर्फ सात दिनों में ये चैनल इस यूट्यूब से ही गायब हो जाएगा। तो उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, आप जो भी मूवी बताना चाहें हम उस पर काम कर सकते हैं। मैंने रोनित जी से रिक्वेस्ट करी कि मेरा बर्थडे ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को आ रहा है, तो क्या आप उस दिन मेरे लिए इस कोलैबोरेशन को करना चाहेंगे? और उन्होंने बिना किसी सवाल जवाब के मेरी इस रिक्वेस्ट को पूरा कर दिया। और फाइनली गाइज, आज ये वीडियो आपके लिए, मेरे लिए इससे बड़ा गिफ्ट और कुछ भी नहीं हो सकता था। So thank you, thank you so much Bollywood silver screen mister Ronit ji, जो आपने मुझे इस काबिल समझा कि अपने साथ कोलैबोरेशन करने का मौका दिया। इंडिया में जितने भी क्रिएटर्स हैं, अब चाहे वो टेक कैटेगरी से हो, मूवी एक्सप्लेनेशन कैटेगरी से हो या फिर किसी और कैटेगरी से हो, सभी ने कभी ना कभी अपनी लाइफ में कोलैब तो जरूर किया होगा। इनफैक्ट अपने प्रीवियस टाइम में मैंने भी कुछ क्रिएटर्स के साथ में ऑलरेडी कोलैब किया है, लेकिन आपने तीन मिलियन सब्सक्राइबर होने के बावजूद भी आज तक किसी से नहीं किया था, और अगर किया भी है तो आज मेरे साथ, जिसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और दिल से यही चाहता हूँ कि आगे फ्यूचर में भी हम इसी तरीके के वीडियोज हमारी यूट्यूब फैमिली के लिए जरूर लेकर आए। तो बस यही थी मेरी दिल की कुछ बातें। अगर गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज जरूर लाइक करें, शेयर करें और comment तो बिल्कुल करें। और इसका फर्स्ट पार्ट देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो दिया गया लिंक है वहां से या फिर पिन comment में जाकर आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद में मैं अपनी हेलबॉय वाली सीरीज को कंटिन्यू करूंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe and one more time guys, thank you very much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।